नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का फिर एक बार Abhyuday Classes UP पर। आज के इस वीडियो में हम विद्यालय का अर्थ क्या है, इसकी परिभाषाओं आदि पर इसकी क्या आवश्यकताएँ हैं, क्या महत्व है, इन सभी विषयों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए होंगे और अभी तक Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार से चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं सबसे पहले विद्यालय का अर्थ क्या है। शिक्षा के औपचारिक अभिकरणों में विद्यालय यानी कि हमारा स्कूल जो है वह एक मुख्यतम अभिकरण है। साधारण शब्दों में कहा जा सकता है कि बच्चों को शिक्षा प्रदान करने वाली व्यवस्थित संस्था को ही विद्यालय या स्कूल कहते हैं। सबसे पहले तो आपसे अगर कोई पूछता है अगर विद्यालय क्या है तो आप उसे मात्र एक लाइन में, दो लाइन में अवश्य जवाब दे सकते हैं। वो एकदम आपके आंसर से संतुष्ट हो जाएगा कि विद्यालय एक सामाजिक संस्था है। ठीक है, आप इतना बता सकते हैं क्योंकि सामाजिक संस्था विद्यालय इसलिए है क्योंकि ये समाज में समाज के लोगों द्वारा समाज के कल्याण के लिए निर्मित एक प्रकार की संस्था है। विद्यालय एक इसीलिए सामाजिक संस्था है। ठीक है, हम आगे देखते हैं। विद्यालय शब्द विद्याधन आलय दो शब्दों का संयोग है। आलय का शाब्दिक अर्थ स्थान है। इस प्रकार विद्यालय से अभिप्राय उस स्थान से है जहाँ विद्यार्थियों को विद्या प्रदान की जाती है। अंग्रेजी के स्कूल शब्द की व्युत्पत्ति यूनानी शब्द स्कोला से हुई है, जिसका अर्थ है अवकाश। इसे आप अब यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात है कि विद्यालय जो है हमारा स्कूल सभी को पता है, उसे हम इंग्लिश में स्कूल कहते हैं, लेकिन उसकी व्युत्पत्ति कहाँ से हुई है, वो लिया कहाँ से गया है, यूनानी शब्द के स्कोला शब्द से लिया गया है। अब ये दोनों चीज़ आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि अब हमारे जो एग्ज़ाम हो रहे हैं वो ऑब्जेक्टिव दोनों पे हो रहे हैं, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न और साथ साथ हमारे निबंधात्मक प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या है, आप ध्यान देंगे कि उसमें अक्सर ऐसे क्वेश्चन बनते हैं किस शब्द से ये लिया गया है और कौन से शब्द से बना है। तो सबसे पहले तो क्या है, यूनानी शब्द से लिया गया है, स्कोला शब्द से बना है। इन दोनों चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि मात्र इतने ही दूर से आपके दो क्वेश्चन आराम से बन सकते हैं, बन जाते भी हैं। तो आगे बढ़ते हैं, जिसका अर्थ क्या है, अवकाश। इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। प्रत्यक्ष रूप से तो विद्यालय और अवकाश के बीच कोई समानता या संबंध नहीं जान पड़ता, किंतु इतना अवश्य है कि प्राचीन यूनान में अवकाश का उपयोग आत्मविकास के लिए किया जाता था। आत्मविकास का अभ्यास एक विशिष्ट एवं सुनिश्चित स्थान पर होता था जिसे अवकाश कह के पुकारा जाता था। ओके, इतना क्लियर है, इतना समझ में आ रहा है। अगर कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आगे हम देखते हैं, इस भांति अवकाश यानी कि आत्मविकास अर्थात शिक्षा से जुड़ गया। कालांतर में अवकाश शिक्षा का समानार्थी बन गया। इस विचार के समर्थन में ए एफ लीच ने लिखा है, वाद विवाद या वार्ता के स्थान जहां एथेंस के युवक अपने अवकाश के समय को खेल कूद कर व्यवसाय और युद्ध के प्रशिक्षण में बिताते थे, धीरे धीरे दर्शन और उच्च कलाओं के स्कूलों में बदल गए। एकेडमी के सुंदर उद्यानों में व्यतीत किए जाने वाले अवकाश के माध्यम से विद्यालयों का विकास हुआ। ठीक है, तो इस चीज़ को आप अवश्य ध्यान में रखेंगे। जो ए एफ लीच ने कहा है कि जो भी वाद विवाद या वार्ता का पहले वो स्थान हुआ करता था, जहाँ पे एथेंस के युवक क्या करते थे, अवकाश के जो भी समय होते थे उनके, वहाँ पे खेलते कूदते थे, खेल कूद, व्यवसाय, युद्ध के प्रशिक्षण आदि में बिताते थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, वो स्कूल विद्यालयों में तब्दील हो गया। ओके, इतना क्लियर हुआ। अब हम आगे देखते हैं कुछ और परिभाषाएं, जिससे और अधिक हमारा स्पष्ट हो जाएगा विद्यालय क्या है। और परिभाषाओं पर इसलिए भी हम चर्चा करते हैं क्योंकि परिभाषाएं भी आपकी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में बनती हैं, अक्सर पूछी जाती हैं, तो इसीलिए हम इसे अवश्य ही ध्यान में रखते हैं। अनेक शिक्षा शास्त्रियों ने विद्यालय की निम्नलिखित परि-, परिभाषाएं प्रतिपादित की हैं। सबसे पहले हम जॉन डीवी का देखते हैं। हाँ, ये जो ऊपर अभी हमने ए एफ लीच के द्वारा लिखी गई बताई गई परिभाषा को देखा, उसे आप अवश्य ही ध्यान में रखेंगे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारा। अब जॉन डीवी ने कहा है, विद्यालय एक ऐसा विशिष्ट वातावरण है जहाँ जीवन के गुणों, कुछ गुणों और कुछ विशेष प्रकार की क्रियाओं तथा व्यवसायों की शिक्षा इस उद्देश्य से दी जाती है कि बालक का विकास वांछित दिशा में हो। ये किसने कहा? ये जॉन डीवी ने कहा है। अब हम ओटावे के अनुसार देखते हैं, ओटावे ने क्या कहा है। इन्होंने कहा है विद्यालय को एक ऐसा सामाजिक आविष्कार मानना चाहिए जो समाज के बालकों के लिए विशेष प्रकार की शिक्षा प्रदान करने में समर्थ हो। ये किसने कहा है? ओटावे के द्वारा कही गई बात है। ओटावे ने कहा है कि विद्यालय को एक ऐसा सामाजिक आविष्कार मानना चाहिए जो समाज के जो भी बालक बालिकाएं हैं उनके लिए विशेष प्रकार की शिक्षा प्रदान करने में समर्थ हो। ठीक है, नेक्स्ट है रॉस के अनुसार। इन्होंने क्या कहा है? इनके अनुसार विद्यालय वे संस्थाएं हैं जिनको सभ्य मनुष्य के द्वारा इस उद्देश्य से स्थापित किया जाता है कि समाज में सुव्यवस्थित और योग्य सदस्यता के लिए बालकों की तैयारी में सहायता मिले। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रॉस के अनुसार परिभाषा है। ये हम चार कुल परिभाषाओं पर चर्चा कर रहे हैं, जॉन डीवी, ओटावे, रॉस और टीपी नन के अनुसार। और ये जो चारों हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनसे अक्सर इनकी परिभाषाएं पूछी जाती हैं, अक्सर इनकी परिभाषाओं को एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसीलिए इन जो इंपॉर्टेंट होते हैं उनकी परिभाषाएं पर हम अक्सर ध्यान देते हैं, उन्होंने क्या कहा है उस पर हम अक्सर ध्यान देंगे और उसे पढ़ के एग्जाम में जाएंगे, अवश्य ही पढ़ के जाएंगे। नेक्स्ट है टीपी नन के अनुसार। इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है विद्यालय को मुख्य रूप से इस प्रकार का स्थान नहीं समझा जाना चाहिए जहाँ किसी निश्चित ज्ञान को सीखा जाता है, वरन ऐसा स्थान जहाँ बालकों को क्रियाओं के उन निश्चित रूपों में प्रशिक्षित किया जाता है जो इस विशाल संसार में सबसे महान और सबसे अधिक महत्व वाली है। ये किसने कहा? ये टीपी नन के द्वारा कही गई बात है, ये दी गई परिभाषा है, इसे भी आप अवश्य ध्यान रखेंगे। ये जो चारों परिभाषाओं, चारों पांचों परिभाषाओं पर हमने चर्चा किया, ये आप कहीं नोट करके लिख लेंगे क्योंकि एग्जाम में इसमें से कोई एक परिभाषा अवश्य ही पूछी जा सकती है, पूछी भी जाती है। अभी पिछले सेमेस्टर में ही पूछा गया था, इसे आप ध्यान में रखेंगे। इसीलिए अब हम देखेंगे विद्यालय की आवश्यकता और क्या उपयोगिता है, इस पर हम चर्चा करेंगे। Need and utility of school, इसको देखते हैं। आज विद्यालय शिक्षा का एक आवश्यक, औपचारिक, शक्तिशाली एवं महत्वपूर्ण स्थान बन गया है। अब यहाँ पे एक वर्ड आया औपचारिक। आपसे अक्सर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बनते हैं कि विद्यालय क्या है। अभी पिछले बार ही एक क्वेश्चन बना था ऑब्जेक्टिव में कि विद्यालय क्या है, औपचारिक संस्था है, निरौपचारिक है या अनौपचारिक है या इनमें से कोई नहीं। इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं। तो विद्यालय क्या है, एक प्रकार की औपचारिक संस्था है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। क्या है, औपचारिक संस्था है विद्यालय। अनौपचारिक और औपचारिक में बिल्कुल भी कंफ्यूज न होइएगा। आगे बढ़ते हैं। आधुनिक समाज में विद्यालय की आवश्यकता तथा उपयोगिता पर प्रकाश डालते हुए एस बालकृष्ण जोशी लिखते हैं, किसी भी राष्ट्र की प्रगति का निर्माण विधानसभाओं, न्यायालयों और फैक्ट्रियों में नहीं बल्कि विद्यालयों में होती है। ओके, ये भी आप ध्यान में रखेंगे बालकृष्ण जोशी जी द्वारा कही गई बात। ठीक है। उपयुक्त विवेचन से निष्कर्ष निकलता है कि शिक्षा का संविधिक और औपचारिक साधन विद्यालय व्यक्ति और समाज दोनों की प्रगति के लिए बहुत महत्वपूर्ण, आवश्यक एवं उपयोगी है। किसी भी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत इसकी उपेक्षा नहीं की जा सकती है। टीपी नन का कहना है, एक राष्ट्र के विद्यालय उसके जीवन के वे अंग हैं जिनका विशेष कार्य है उसकी आध्यात्मिक शक्ति को सुदृढ़ या दृढ़ बनाना, उनकी ऐतिहासिक निरंतरता को बनाए रखना, उनकी भूतकाल की सफलताओं को सुरक्षित रखना और उसके भविष्य की गारंटी करना। ये किसने कहा? ये टीपी नन का कहना है। ओके सो गाइज, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। सब्सक्राइब Abhyuday Classes UP को अवश्य ही जाते वक्त करते जाइएगा। एंड वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर भी अवश्य करिएगा। और किसी भी टॉपिक पे आपको चाहिए वीडियो तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी एक बार कमेंट बॉक्स चेक करूँ और उस टॉपिक पे आपको वीडियो उपलब्ध करा सकूँ। Okay, thank you.